साथियों नमस्कार। यूडाइस पोर्टल में Apaar id जनरेशन का कार्य अब प्राथमिक और माध्यमिक दोनों स्तरों पर अब प्रारंभ हो चुका है। इससे पहले हाई एवं हायर सेकेंडरी में पहले ही प्रारंभ हो चुका है, अब प्राथमिक और माध्यमिक स्तर में भी यह मॉड्यूल ओपन हो गया है। तो दोस्तों Apaar id kaise generate करना है उसको आज की वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले आप अपने यूडाइस पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद दोस्तों आपको 2024-25 दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद ऊपर में देखिए सत्यमेव जयते लिखा है, उसके बगल में तीर का निशान है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए अपार मॉड्यूल लिखा हुआ है पांचवें नंबर पर, इस पर आपको क्लिक करना है। तो अपार मॉड्यूल में जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से एक नया पेज ओपन होता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको क्लास ग्रेड ये वाला चयन करना है। तो मैं यहाँ से क्लास एक वन सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर है यहाँ पर सेक्शन, सेक्शन को आप ए बी सी डी अगर है तो आप ए बी सी डी जो है उसको सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ से ए सेलेक्ट कर लेता हूँ और गो पर क्लिक कर देना है। उससे पहले यहाँ देखिए टोटल इनरोलमेंट्स जीरो है और टोटल generate आईडी जीरो है, अर्थात मैंने अभी तक किसी भी विद्यार्थी का Apaar id generate नहीं किया है। तो यहाँ पर गो पर क्लिक करेंगे। गो पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखिए विद्यार्थी से संबंधित जानकारी यहाँ पर आ गई है। यहाँ पर विद्यार्थियों का नाम है और इधर आप देखिएगा क्लास है, फिर Student का पेन नंबर है, फिर यहाँ पर प्रोफाइल स्टेटस है और यहाँ पर स्टेटस जो है पेंडिंग है और Apaar id not available और यहाँ पर एक्शन। तो दोस्तों यहाँ एक्शन लिखा हुआ है, उसके नीचे में देखिए generate लिखा हुआ है, अर्थात यह generate जो है ओपन है। और यहाँ पर देखिए generate ओपन नहीं है। Generate ओपन नहीं होने का कारण दोस्तों हमने इसका जो प्रोफाइल है उसको कंप्लीट नहीं किया हुआ है। ये देखिए इनकम्प्लीट लिखा है। तो इससे पहले हमें विद्यार्थियों का जो प्रोफाइल है, प्रोफाइल का मतलब है जीपी, ईपी और एफपी, ये तीनों प्रोफाइल जो है कंप्लीट रहेगा तभी आप विद्यार्थी का जो Apaar id है उसे generate कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक विद्यार्थी ले लेते हैं जिसका generate करना है। तो यहाँ पर मैं एक विद्यार्थी ले लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर generate पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखिए विद्यार्थी का नाम है, उसका पेन नंबर है, उसका डेट ऑफ बर्थ है। ये जो प्लस का आइकॉन है, इस प्लस के आइकॉन को क्लिक करके आप विद्यार्थी से संबंधित और भी जानकारी यहाँ पर एकत्रित कर सकते हैं, जैसे कि विद्यार्थी के पिता का नाम, माता का नाम, मोबाइल नंबर, वो बहुत सारी जानकारियाँ प्लस के आइकॉन में आएगी, उसे आप चेक कर लेंगे।
और यहाँ पर do do you want to change Aadhaar detail, अगर विद्यार्थी का आधार डिटेल में कोई चेंजेस करना हो तो आप इस चेक बॉक्स को ऑन करके यहाँ आधार नंबर फिल करेंगे और यहाँ विद्यार्थी का नाम और सबमिट करेंगे। तो दोस्तों मुझे यहाँ चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। तो उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं।
यहाँ देखिए दोस्तों नोट लिखा हुआ है, to update any of the above field visit general profile section of this student. अगर कोई भी आपको करेक्शन करना हो दोस्तों तो आपको जनरल प्रोफाइल में जाकर उससे करेक्शन कर लेना है। उसके बाद आता है दोस्तों कंसेंट। कंसेंट का अर्थ है दोस्तों सहमति पत्र, जिसे मदर फादर या लीगल गार्जियंस किसी एक का लेना है।
तो सहमति पत्र में सबसे पहले आई लिखा है, इस आई के जगह में हमको माता पिता या अभिभावक का नाम सेलेक्ट लिखना है। अर्थात जो भी अपना आधार का फोटोकॉपी या आधार डिटेल्स देंगे उनका नाम आपको आई में फिलअप करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ अभिभावक, इनके पापा का नाम। इनके पापा का नाम लिखने के बाद दोस्तों नीचे में देखिए एज द, तो सेलेक्ट लिखा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो फादर है या मदर है या लीगल गार्जियन। तो ये फादर है तो हम फादर सेलेक्ट करेंगे। अगर माँ का आधार नंबर, आधार कार्ड आप सहमति के रूप में लेंगे तो माँ का, और अगर गार्जियन है तो गार्जियन का। तो यहाँ पर फादर सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद विद्यार्थी का नाम है आइडेंटिफाई प्रूफ, उन्होंने प्रूफ के तौर पर क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पर आधार सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आधार का नंबर फिलअप करना है। याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ विद्यार्थी के आधार का नंबर फिलअप नहीं करना है। यहाँ पर जिन्होंने सहमति पत्र के रूप में अपना आधार डिटेल दिया है उनका आधार नंबर फिलअप करना है। तो मैं फिल कर देता हूँ। आधार डिटेल फिलअप करने के बाद दोस्तों हम ऊपर की ओर चले जाएंगे। तो ये देखिए हम स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पर प्लेस ऑफ फिजिकल कंसेंट, किस जगह से आप यह आवेदन प्राप्त हुआ है, तो हम जगह का नाम फिल करेंगे और डेट। तो यहाँ पर जगह का नाम फिल करते हैं। जगह का नाम फिलअप करने के बाद डेट, तो यहाँ पर डेट फिल कर देते हैं। डेट फिलअप करने के लिए दोस्तों आप या तो डायरेक्ट यहाँ पर डेट लिख सकते हैं या फिर ये जो बॉक्स दिख रहा है इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आज का डेट आ गया है दो, अक्टूबर 2024 और 23 तारीख। तो यहाँ इस प्रकार सेलेक्ट करेंगे तो वह आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर प्रधान पाठक का नाम फिलअप करना है। तो जो भी आपके विद्यालय में प्रधान पाठक है उनका नाम फिल कर देना है। तो मैं यहाँ पर फिलअप कर देता हूँ। प्रधान पाठक का नाम फिलअप करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों आपसे एक बार पूछा जा रहा है कि आप श्योर हैं या नहीं, तो यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो प्रोसेस है वह कंप्लीट हो जाता है। ये देखिए Apaar id generated successfully और यहाँ Apaar id का क्रमांक है। इसे चाहे तो आप नोट कर सकते हैं, अदरवाइज आप अगले विद्यार्थी का जो कार्य है उसे प्रारंभ कर सकते हैं। तो ये हुआ। इसी प्रकार आपको Apaar id generate करना है। अब किसी विद्यार्थी का कहीं पर जानकारी मिसिंग है। तो हम एक विद्यार्थी ले लेते हैं जिनका जो आधार वैलिडेशन है वह फेल्ड है, उनका क्या होता है, तो आगे देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब टोटल जनरेटेड आईडी एक आ गया है। यहाँ पर एक विद्यार्थी का हमने Apaar id जो है generate कर लिए हैं। अब मैं यहाँ पर एक विद्यार्थी ले लेता हूँ, जैसे एक विद्यार्थी है जिनका आधार वैलिडेशन जो है फेल हो गया है। जैसे ये देखिए, अब हम इनका generate करके देखते हैं, ये रहा। उसके बाद हम कंटिन्यू कर लेते हैं दोस्तों। इस विद्यार्थी से रिलेटेड मैंने जानकारी फिलअप कर दी है। अब नीचे में दोस्तों हम और बाकी जानकारियां उसे फिलअप कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने सभी जानकारियां फिलअप कर दी है। अब मैं सबमिट पर क्लिक कर रहा हूं।
सबमिट करते ही दोस्तों ये देखिए नोटिफिकेशन आ गया। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप श्योर है या नहीं, तो हम कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करने के बाद ये देखिए, Aadhaar details could not be validated, please verify Aadhaar number, name as per Aadhaar, gender and date of birth for the student. तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, सबसे पहले विद्यार्थी का जो आधार डिटेल्स है उसका वैलिडेशन होना ज़रूरी है। आधार कार्ड में और स्कूल के दाखिल खारिज में अगर विद्यार्थी का नाम मिसमैच है, इसी कारण इनका वैलिडेशन नहीं हो पा रहा है। तो विद्यार्थी का आधार का वैलिडेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।